महाराज जी, मैं जाऊं उस उस दिन की बात पर जब सरयू तट पर आप लोगों ने बैठकर ये प्रतिज्ञा ली थी। आप मुझे याद है पाँच अगस्त को आपने मुझे ये बात बताई थी। तो सबसे पहले मैं समझना चाहता हूँ, भगवान राम, हमने मुझे गाना एक बड़ा पसंद है, मेरे रोम रोम में बसने वाले राम, जगत के स्वामी तू अंतर्यामी, मैं तुझसे क्या मांगू। तो राम कौन है भारत के लिए, भारत की सनातन सभ्यता के लिए, भारत की सनातन संस्कृति के लिए? क्या उनको डिफाइन किया जा सकता है? आप क्या कहेंगे?
राम भारतीय सनातन संस्कृति जो कालजयी मृत्युंजयी संस्कृति है उसके उच्चतम प्रतिमान हैं। राम मर्यादा हैं, शील संयम औदार्य हैं, राम ब्रह्म हैं। जितनी भी श्रेष्ठताएं दिव्यताएं हैं वो जिनमें औदार्य है, जिनसे संसार की निर्मित होती है, जिससे प्रत्येक जैव जगत के कल्याण के लिए प्राण तत्व निस्सरित होता है, अथवा जो संपूर्ण प्राणियों की चेतना है, उसके पर्याय हैं राम। राम केवल एक अवतार ही नहीं है, वो एक सर्वव्यापी सत्ता है जो रोम रोम में है, कण कण में है, और वे भारतीय संस्कृति का मेरुदंड है। वो भारतीय संस्कृति की सुषुम्ना नाड़ी है। वो भोर से लेकर रात्रि तक हमारे ध्यान में, मन मनन में, चिंतन में अथवा हमारी जीवनचर्या में रमते हैं। भोर में भी जो भारत की गूंज है वो राम से ही आरंभ होती है। भारत के प्रभात का कोई प्रथम स्वर है तो राम राम जी है। और जितने भी हमारे सरोकार हैं, जितने भी हमारी पूजा के उपचार हैं, जितनी भी हमारी दिव्यताएं हैं जो हम में जागृत नहीं हो सकी और उनके लिए हम अनुष्ठान करते हैं, उस सत्ता के नियामक, उसके पर्याय हैं प्रभु श्री राम। और उन जैसा शील सौंदर्य, उन जैसी मर्यादा, उन जैसा कहाँ ब्रह्मत्व। इसलिए पूरी पूरे धर्म ग्रंथों में देखा जाए तो राम धर्म के पर्याय, और उनके लिए कहा भी गया है रामो विग्रहवान धर्म, राम साक्षात धर्म के विग्रह हैं। और धर्म उसे कहते हैं जो सभी के कल्याण के लिए है, जिससे जिससे जैव जगत के उद्धार की बात कही जाती है, वो है राम।
जी, मैं समझा, मैं समझ गया आपने कितने मतलब सागर को गागर में समेट दिया है। अब मैं शुरू करूंगा आंदोलन से। कैसे जुड़े आप इस आंदोलन से, थोड़ा ये भी बताइए कि कैसे ये शुरू हुआ और कैसे सभी धर्माचार्यों को लगा एटीज़ के आखिरी में कि आंदोलन शुरू होना चाहिए।
धन्यवाद। देख,
देवराहा बाबा का मुझे याद है, उन्होंने काफ़ी कोशिश की, आप भी उन प्रमुख व्यक्तियों में से एक थे जिन्होंने सरयू के तट पे मेरे ख्याल से प्रतिज्ञा भी दी थी कि हमको यहाँ पर एक भव्य ram mandir बनाना है।
आप ठीक कह रहे हैं। ये मुझे बात याद आती है उन्नीस सौ तिरासी की। तब हिंदू जागरण मंच के द्वारा कई कई जगह धर्म सभाएं हो रही थीं और सात अक्टूबर उन्नीस के दिन हम सब लोग सरयू के तट पर अयोध्या में उपस्थित थे और तब भारत के सभी धर्माचार्य, भारत के सभी प्रमुख संत वहाँ उपस्थित थे और एक विशाल आंदोलन था वो, आप कल्पना नहीं कर सकते। उसकी आज भी अगर पुराने समाचार पत्र निकाले जाएं तो उसकी लगभग संख्या 10 लाख बताई गई थी। अयोध्या में 10 लाख राम भक्तों का समवेत होकर एक अद्भुत एकत्रीकरण, और तब ये शपथ ली गई थी कि राम को यहाँ से मुक्त करेंगे। तब धर्मस्थान जितने भी हैं उनकी भी चर्चा हुई थी, पर राम जन्मभूमि मुक्त हो उसके लिए फिर वहाँ एक बड़ी अच्छी रणनीति बनी कि कैसे ताला खुले, उसके लिए आंदोलन हुआ। फिर किस तरह से शिलान्यास हो, राम ज्योति यात्राएं, राम रथ यात्राएं, और कोई ऐसा वो अनुष्ठान आंदोलन नहीं था जिसका मैं साक्षी न रहा हूँ। तो 1983 से लेकर फिर 84 में जब 7 अक्टूबर 1984 को हम लोग बैठे, तब से लेकर प्रत्येक अनुष्ठान का मैं साक्षी रहा हूँ। मैंने देखा है कि कितने संघर्ष रहे, कितनी बाधाएं रहीं, कितने विरोध रहे, और अंततः सत्य विजयी हुआ। हम, मैं अत्यंत आभारी हूँ सर्वोच्च न्यायालय का, उच्चतम न्यायालय का, कि उन्होंने साक्ष्यों के आधार पर, सत्य के आधार पर, इस आधार पर कि राम वहीं प्रकट हुए हैं, न जाने कितनी वस्तुएं मिली, उन सब का आधार बनाकर ram mandir का मार्ग प्रशस्त किया। हम देख रहे हैं कि जो अकल्पनीय, अविश्वसनीय, हमें ऐसा लगता था कि कदाचित हम अपने जीवन में ऐसा देख भी नहीं पाएंगे, तो वो एक बाधा जो थी, एक बहुत अधिक कठिनाइयां जो थी, न जाने कितने अवरोध थे, न जाने कितने गतिरोध थे, उन सबको ध्वस्त किया वर्तमान सरकार ने, और हम उसके आभारी हैं कि अब हम भगवान की प्रतिष्ठा का दिन निकट है, 22 जनवरी को हम उसे देख रहे होंगे। ये हमारे लिए अत्यंत अकल्पनीय है और हम हर्षित हैं। न केवल मैं हर्षित हूँ, पूरी धरा हर्षित है, जैव जगत में हर्ष है, पूरा भारत भाव विभोर है। सचमुच ऐसा दृश्य और ऐसा कभी देखा नहीं कि पूरा राष्ट्र राम की संवेदनाओं में डूब गया हो और पूरा राष्ट्र अथवा सनातन जगत राममय हो गया हो। मैं बहुत ही उल्लसित मन से बात कर रहा हूं कि इसकी हमने कभी कल्पना नहीं की थी। दीपक भैया,
आपने कल्पना सोचा था अभी कि अपने जीवन काल में आप प्राण प्रतिष्ठा के साक्षी बनेंगे, आप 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 देखेंगे भगवान राम के विग्रह को जो है प्राण प्रतिष्ठा होते हुए। स्वामी जी
बिल्कुल मैं आमंत्रित हूँ वहाँ, और हम मैं बिल्कुल आमंत्रित हूँ और मैं वहाँ पहुँच रहा हूँ और वो दृश्य मैं देखूंगा। हमने तो शिलान्यास वाला दृश्य भी देखा कि किस प्रकार से Ram Lala का शिलान्यास का कार्यक्रम था, और लगभग हम सब के अंतःकरण आर्द्र थे, हम सबके के नेत्र, एक मेरे तो विशेषकर नेत्र उस तरह से बड़ा विद्रोह कर रहे थे और मेरी, मेरे नेत्रों में सजलता थी, मेरे संपूर्ण अंतःकरण में एक विशेष प्रकार की आर्द्रता थी कि देखो वो जो अकल्पनीय था उसे हम साकार होते हुए देख रहे हैं। तो मैं बहुत ही उत्सुक हूँ और अत्यंत उल्लसित हूँ और इस बात की भी मन में एक उमंग है कि हम 22 जनवरी को दोपहर में अभिजित मुहूर्त में भगवान की प्राण प्रतिष्ठा हो रही होगी और जब प्राण प्रतिष्ठा हो रही होती है तब वह संपूर्ण दैव सत्ता साकार होती है अपनी संपूर्णता में। उनका, उनमें जो कुछ भी, जैसे राम में अनंतता है, वो व्यापक है, तारक सत्ता है। उनके लिए कहा गया है पेयम पेयम श्रवण पुटके रामा नामाभिरामम ध्येयम ध्येयम सतत मनसा तारकम ब्रह्म स्वरूपम। राम तारक सत्ता हैं, उनका नाम लेते ही एक प्रकार से विपत्तियां चली जाती हैं, बाधाएं मिट जाती हैं, अज्ञान जन्य विकारों का विनाश हो जाता है। आदि दैविक, आदि भौतिक और आध्यात्मिक विविध त्रिविध ताप, अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष, क्लेश, अभिनिवेश सभी का तो अंत हो जाता है। और तब वो राम अपनी संपूर्णता में प्रकट हो रहे होंगे। उस समय राम अपनी परिपूर्णता में, चूंकि वो सर्वज्ञ हैं, सनातन हैं, सर्वव्यापक हैं, तो एक सर्वोच्च जो सत्ता है ब्रह्म के रूप में, वह साकार हो रही होगी Ram Lala की उस छवि और श्री विग्रह के रूप में। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा पर्व है। इससे बड़ा और महापर्व हमारे लिए क्या होगा कि जिसके हम साक्षी बन रहे होंगे।
ZEE NEWS.